नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आप देख रहे हैं svt790। तो दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं कि अगर आप कोई भी मोटे होने की दवा का प्रयोग कर रहे हैं, उसे आप छोड़ना चाहते हैं, तो इस तरह के मेरे पास में बहुत सारे कमेंट आए थे और कई सारे लोगों ने क्वेरी की थी कि सर हम मोटे होने वाली दवा का, चाहे आयुर्वेदिक कोई दवा हो या फिर कोई एलोपैथ की दवा हो, उसे छोड़ना चाहते हैं तो किस मेथड से छोड़ें, कैसे छोड़ें जिससे हमारे बॉडी के ऊपर नुकसान देखने को न मिल सके। कुछ लोगों ने गुड हेल्थ के बारे में हमसे क्वेश्चन किया था, कुछ लोगों ने क्वेश्चन किया था paurush jiwan के बारे में, कुछ लोगों ने paractin और dexona के बारे में क्वेश्चन किया था कि सर इसको हम कैसे छोड़ें जिससे हमारे इस बॉडी के ऊपर कोई नुकसान देखने को ना मिल सके। दोस्तों आज इस वीडियो में आपको हम जो एक तरीका बताने जा रहे हैं दवा छोड़ने का, उस तरीके से अगर आप दवा को छोड़ते हैं तो आपकी बॉडी के ऊपर कोई साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन आप किसी भी दवा का, अगर आप एलोपैथ का है, आयुर्वेद का है और प्रयोग कर रहे हैं, दोनों टाइम अचानक से बंद कर देते हैं तो वहाँ पे क्या होता है कि आपको भूख कम लगने लगती है, जिससे आप खाना नहीं खा पाएंगे तो आप बीमार हो जाएंगे, आपका वजन जो ऑटोमेटिकली जो है कम हो जाएगा। तो इसलिए मैं आज आपको जो बताने जा रहा हूँ, इसी तरीके से अगर आप किसी भी दवा का प्रयोग कर रहे हैं उसको अगर आप छोड़ते हैं तो आपको रिस्पांस काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। तो आपको क्या करना है, जैसे आप सुबह शाम में दोनों समय प्रयोग कर रहे थे तो आपको क्या करना है कि एक से डेढ़ हफ्ते तक या दो हफ्ते तक आपको एक समय प्रयोग करना है। सुबह में केवल प्रयोग करिए, फिर रात में प्रयोग करिए। उसके बाद में आप एक दिन छोड़ के प्रयोग करिए, लगभग दस से पंद्रह दिनों तक इस तरीके से प्रयोग करिए। एक दिन एक दिन छोड़ के, एक दिन छोड़ के, एक दिन छोड़ के, इस तरीके से प्रयोग करिए। उसके बाद में अगर आप बहुत लंबे समय से खा रहे हैं, जैसे छः महीने से एक साल से खा रहे हैं, तो आपको छोड़ने में लगभग पैंतालीस से लेकर साठ दिनों तक आप इस रेगुलर इसका प्रयोग इस तरीके से करते रहिए। उसके बाद में आप चौथा दिन, चौथे दिन और पाँचवें दिन, छठवें दिन ऐसे ऐसे गैप गैप करके आप इस तरीके से छोड़िए। इससे क्या होगा कि आपकी बॉडी के ऊपर कोई नुकसान देखने को नहीं मिलेगा और आपका जो स्वास्थ्य है वो काफ़ी अच्छा रहेगा। आप किसी भी दवा का प्रयोग कर रहे हैं तो उससे कोई साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन आप सडनली अगर स्टॉप कर देते हैं तो वहाँ पे आपको नुकसान देखने को मिलेगा। आप किसी भी दवा का, मोटे होने की दवा का प्रयोग कर रहे हैं अगर, या फिर हेल्थ बनाने की दवा का अगर आप प्रयोग कर रहे हैं तो वहाँ पे अगर आप इस तरीके से उसको छोड़ते हैं, आप उसको छोड़ना चाहते हैं, आपको नुकसान कर रहा है या फिर आप वैसे ही छोड़ना चाह रहे हैं उसको, तो अगर आपको जो हमने मेथड बताया है कि आप धीरे धीरे करके छोड़िए, इस मेथड से अगर आप उस दवा को छोड़ते हैं तो आपके बॉडी के ऊपर कोई नुकसान देखने को नहीं मिलेगा। तो मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में आपके जो सारे डाउट्स थे वो क्लियर हो गए होंगे, और अगर अब भी कोई डाउट्स आपका रह गया हो तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नए प्रोडक्ट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। आप अपना ख्याल रखिएगा।